Hello students, welcome to Class Desk. CUET exam में आपके पास अब बचे हुए थर्टी डेज एंड काफी सारे स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन आ रहा था, ईमेल आ रहा था, सर हमें कोई ऐसा प्लान बना दो जिसके बाद हम CUET exam को क्रैक भी कर पाए, इसी साल अपने ड्रीम एमबीए कॉलेज में एडमिशन ले ले। तो इस वीडियो में मैं आपका एक कंप्लीट प्लान बनाने वाला हूं, किस तरह से आपको language test, general test, domain test cover up करना है एंड क्या स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी है, जिसके बाद शायद आप इसी साल टॉप स्कोर्स के साथ अपने ड्रीम एमबीए कॉलेज में एडमिशन ले पाओगे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया क्या है, डोंट डिले एनी मोर। भाई अब एक चीज समझो कि हम, मुझे पता है बोर्ड एग्जाम का बहुत ज्यादा टायरिंग एफर्ट हो जाता है, पूरे साल भर आपने तैयारी करी है, लेकिन उसके बाद आपने अब थोड़ा सा ब्रेक ले लिया है, अब आपके पास थर्टी डेज बचे हुए हैं, तो बिल्कुल भी हमारे सामने वो ऑप्शन नहीं है कि हम लोग अब डिले करें। अब हमें पूरी की पूरी मेहनत के साथ तैयारी करनी है, चाहे आप सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हो या फिर आप किसी कोचिंग से गाइडेंस ले रहे हो, वो आपकी मर्जी है, लेकिन डिले आपको नहीं करना है, डेली लेवल पे आपको पढ़ाई करनी है। देन उसके बाद आपका सेकंड स्टेप क्या है, एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होनी चाहिए। बहुत बार हम गलतियां करते हैं, हम रैंडम टॉपिक देखने लगते हैं, कभी ये टॉपिक देख लिया, कभी वो टॉपिक कर लिया, उससे आपका एग्जाम क्रैक नहीं होगा। जब तक आप एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से नहीं जाओगे ना तो चैलेंज आएगा। थर्ड चीज है, जितने भी नेसेसरी टॉपिक्स हैं वो करने जरूरी है। तो मैंने देखा बहुत सारे बच्चे गलतियां क्या कर रहे हैं, वो जो अनइम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में इतना ज्यादा नहीं पूछाते वो कर रहे हैं और नेसेसरी टॉपिक्स को छोड़ दे रहे हैं। देन आपको प्रैक्टिस टेस्ट लगाने बहुत जरूरी है, आपको टॉपिक टेस्ट भी लगाने हैं और आपको फुल लेंथ मॉक्स भी लगाने हैं। उसके बाद आपका जो रिजल्ट है वो बेस्ट पॉसिबल तरीके से आएगा। बहुत बार हम गलतियां करते हैं, आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होगी, टॉपर्स स्ट्रेटजी। भाई आपको ब्लाइंडली टॉपर स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करना है, क्योंकि हर एक बच्चे का लर्निंग पैटर्न अलग होता है। हर एक बच्चा ऐसा तो नहीं है ना कि सेम पैटर्न फॉलो कर लेगा, सेम स्ट्रेटजी फॉलो कर लेगा तो टॉप कर लेगा, नहीं, आपका लर्निंग एटीट्यूड अलग हो सकता है, लर्निंग स्टाइल अलग हो सकता है, तो उसको आपको फॉलो करना है। हाँ, टॉपर से जो चीजें सीख सकते हो कि हाँ ये ये चीजें करनी है वो आपको इंप्लीमेंट कर लेनी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल काफी बार आपको बोलते हैं अर्ली मॉर्निंग पढ़ो, अरे नहीं यार, कोई बच्चा ऐसा भी होता है जो लेट नाइट पढ़ाई कर पाता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग पढ़ो। हाँ, लेकिन जितने टॉपिक्स हैं, जितने सब्जेक्ट्स हैं वो आपको कवर अप कर लेने हैं। तो हमने यहाँ पे क्या चीज सीखी, एक प्लान बनाना है हमें और उस प्लान के साथ हमें अपने स्केड्यूल को फिक्स करना है। हमारा जो एग्जाम का स्केड्यूल है उसके बेसिक पे हमारे स्केड्यूल भी डेली आना चाहिए एंड देन आपका एक प्रॉपर स्टडी प्लान निकल के आएगा। ठीक है, अब ये चीज अचीव कैसे करनी है, सबसे पहला स्टेप है नो द बेसिक सिलेबस। भाई अपने आप को एग्जाम पैटर्न के बारे में जान लो। काफी सारे बच्चों को ना सब्जेक्ट पे क्लैरिटी नहीं है, तो डोमेन सब्जेक्ट का तो आइडिया सबको है कि जो सब्जेक्ट हमने ट्वेल्थ में पढ़े थे वो हमें यहाँ पे करने हैं, लेकिन जो आपका General Test है जिसमें आपका रीजनिंग एबिलिटी आ रहा है, न्यूमेरिकल टेस्ट एबिलिटी आ रहा है, General Knowledge आ रहा है, उसमें लोगों को क्लैरिटी नहीं है। इसके साथ ही जो आपका लैंग्वेज टेस्ट है उसमें क्या क्या चीजें पूछी जा सकती है, तो एक अवेयरनेस रखनी इंपॉर्टेंट है। तो अगर General Test की मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे General Knowledge, Current affairs, mental ability जो आपका लगभग लगभग एलआर जैसा हो जाता है, Numerical एबिलिटी में अरिथमेटिक वहां पे लिखा हुआ है, ज्योमेट्री लिखा हुआ है, स्टैटिस्टिक्स लिखा हुआ है, ये सारे टॉपिक्स हमें करने हैं। उसके बाद जो अपना टाइम है ना वो भाई एक प्रॉपर तरीके से पढ़ना है, ठीक है। अब आपको ऐसा नहीं करना कि सर मुझे तो टू आवर्स आपने पढ़ने को बोला था, टू आवर्स पढ़ाई करी, फिक्स टाइम तो रखना ही रखना है। इसके साथ ही आपको टॉपिक बेस्ड पढ़ाई करनी है। टॉपिक बेस्ड पढ़ाई का मतलब ये हो गया कि अगर आपको एक प्लानर दिया गया है एंड आपने खुद का एक टाइम टेबल बनाया है तो वहां पे आपको वो टॉपिक फिनिश करना है। मान लो आपने टॉपिक में लिखा हुआ आज मुझे परसेंटेजेस फिनिश करना है, अब उसको फिनिश होने में चाहे वन आवर लगे चाहे टू आवर्स लगे, आपको पढ़ाई करनी ही करनी है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं सिलेबस की। तो सेक्शन वन आप लोग को पता है कि आपके लैंग्वेज बेस्ड टेस्ट आने वाला है। लैंग्वेज में क्या क्या चीजें पूछी जाएंगी ये समझ लो। एक तो आपके आरसीज आएंगे जो फैक्चुअल आरसीज होंगे, लिटरेरी आरसी होंगे एंड नैरेटिव आरसीज होंगे। तीन तरह के आपसे आरसीज पूछे जाएंगे। इसके साथ आपसे Vocabulary के क्वेश्चन पूछे जाएंगे and literary aptitude. Literary aptitude क्या हो गया, एक तरह से आपकी एनालॉजीज हो गई, आपका थोड़ा ग्रामर का क्वेश्चन हो गया, सिनोनिम एंटोनिम्स हो गए, ये सारी चीजें यहाँ पे कवर अप रहेंगी। तो लैंग्वेज सेक्शन के लिए आपको इतना ही सिलेबस करना है, जो भी आपके लैंग्वेज है उसके रिलेटेड ये सारी की सारी चीजें आप कवर अप कर लोगे। उसके बाद अगर हम लोग बात करें डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट, तो डोमेन आपको ऑलरेडी पता है कि भाई अप टू आप सिक्स सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो, ट्वेल्थ में आपने पढ़े होने चाहिए, तो इसमें आपको कोई बहुत ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होगा कि किस तरह से मेरा सिलेबस क्लियर होगा। अगर मैं बात करूं जीटी की, General Test की, तो General Test में क्या क्या चीज है, तो अगर General Knowledge पहले सब्जेक्ट की बात करूं इसमें तो important days, history, then books and authors, Indian national movement, polity के question, awards and honours, countries and capitals, then आपके science and technology, sports, science में इन्वेंशन, डिस्कवरी, ये आपका General Knowledge है। एक तरह से Static GK हम इसको बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? Static GK, क्योंकि यार ये चेंज नहीं होती, मेजरली मोर और लेस सेम रहती है। उसके बाद Current affairs. अब Current affairs कितनी करनी है ये बच्चों के माइंड में क्वेश्चन होता है। आपको लास्ट ट्वेल्व मंथ्स की करनी होती है। किसी भी एग्जाम का एक थंब रूल होता है, लास्ट वन ईयर में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें हुई हैं, तो आपका अगर एग्जाम मई में है तो मान के चलो आप अप्रैल ट्वेंटी टू से लेके अब मई ट्वेंटी थ्री लास्ट के ट्वेल्व थर्टीन मंथ्स के आप लोग Current affairs कर लोगे तो आपके लिए काफी अच्छा होगा। मोर और लेस सारी चीजें आप लोग यहाँ पे कवर अप कर लोगे। इसके बाद अगर मैं लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग की बात करूं तो यहाँ पे आपके सामने क्या क्या चीजें आती हैं जो आपने बचपन में क्वेश्चन नहीं करे, Blood Relation के क्वेश्चन होते हैं, देन आपके एनालॉजीज के क्वेश्चन होते हैं, कोडिंग डीकोडिंग आता है, ठीक है, उसका Direction Sense की भाई ये इतने मीटर वेस्ट चला, फिर ईस्ट चला, फिर राइट चला, तो ये वाले टॉपिक्स आपको करने हैं। इसके साथ ही जो लेटर एंड सिंबल सीरीज होता है, वर्बल रीजनिंग होता है, देन आपकी non verbal reasoning. Non verbal reasoning क्या होता है, जो आपकी इमेजेस दे रखी है, आपको चार इमेज दे दी, फिर आपसे बोला है फोर्थ फिफ्थ इमेज कौन सी होगी, तो आपको पैटर्न देखना है। तो नॉन वर्बल का मतलब हो गया जो एक तरह से एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग होती है, ठीक है। उसके बाद कुछ कुछ क्वेश्चन आप यहाँ पे क्रिटिकल रीजनिंग के देख सकते हो, जो सीआर बोली जाती है कि जजमेंट एंड रीजनिंग क्या है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन क्या होगा, स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट कैसे होगा, वो आपको यहाँ पे लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग का पार्ट है। फिर Numerical Ability की बात करें तो Numerical Ability आपकी एक तरह से क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपका एक तो अरिथमेटिक डोमेन होता है।
देन आपका ज्योमेट्री होता है, देन आपका एल्जेब्रा होता है, ठीक है। तो मेन मेन टॉपिक्स कौन कौन से, ज्यादातर अरिथमेटिक पूछा जाता है, तो आपका परसेंटेजेस हो गया, देन आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, देन आपका profit and loss, time and work, partnership, boat and stream, then उसके बाद कुछ क्वेश्चन आपको Number system के देखने को मिलते हैं, एचसीएफ एंड एलसीएफ हो गया, फिर आपका एल्जेब्रा आ जाता है, ज्योमेट्री आ जाता है। तो ये आपका मेजर जो सिलेबस है वो किसका रहने वाला है, वो numerical एबिलिटी का रहने वाला है। एंड क्वांटिटेटिव रीजनिंग में क्या होता है, क्वांटिटेटिव रीजनिंग में एक तरह से आपको डीआई सेट दे दिया जाता है, आपको एक चार्ट दे दिया, आपको एक टेबल बना के दे दी, उस टेबल को एनालाइज करके आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, तो वो आपका डेटा इंटरप्रिटेशन हो गया। देन कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन और बन जाते हैं जिसमें क्वांट बेस्ड रीजनिंग होती है, आपको कुछ नंबर्स दे रखे हैं, आपको कुछ अल्फाबेट दे रखे हैं, आपको वो डिकोड करना होता है। तो इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, तो क्वांटिटेटिव रीजनिंग वर्ड से ही समझ में आ रहा है, क्वांट बेस्ड एलआर मतलब Logical reasoning के क्वेश्चन होंगे, डेटा इंटरप्रिटेशन क्वेश्चन होंगे, थोड़ा थोड़ा क्वांट आपका यहाँ पे यूज होगा, Mathematics यूज होगा, ठीक है। अब अगर मैं आगे बात करूं क्या आपकी सही स्ट्रेटजी, सिलेबस आपको पूरा डिटेल में क्लियर हो गया है। अब बच्चे गलती क्या करते हैं, काफी बच्चे मुझे बोलते हैं सर मेरा ना Quants वीक है और इसलिए मैं Quants लास्ट में करूंगा। मेरी क्या रिकमेंडेशन है कि start your day with the most uncomfortable subject, जो सब्जेक्ट आपको सबसे खतरनाक लगता है, क्योंकि ना हमेशा आप क्या करोगे, इस सब्जेक्ट को प्रोक्रेस्टिनेट करोगे, इसको डिले करने की कोशिश करोगे। तो अब आपको क्या करना है, जैसे आप मॉर्निंग में उठे और आपने कहा मैं मॉर्निंग में पढ़ाई करता हूं, तो आपको सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट ले लेना है, क्योंकि उस टाइम आपका माइंड फ्रेश है, आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फोकस के साथ पढ़ाई कर सकते हो। तो अगर आप डिफिकल्ट सब्जेक्ट पहले कर लोगे ना तो पूरे दिन मोटिवेशन रहेगा कि आप इस सब्जेक्ट को टच नहीं करना, अब तो वो सब्जेक्ट करने जो मेरे इंटरेस्ट एरिया वाले। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल आपको Quants नहीं आता लेकिन आपको GK करने में बहुत मजा आता है, तो GK तो आप आफ्टरनून में भी कर सकते हो, इवनिंग में भी कर सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी आपका इंटरेस्ट वहां पे है। तो स्टार्ट करो ऐसे सब्जेक्ट से जो सबसे अनकंफर्टेबल हो, तो उससे क्या होगा, आपका Quants हो जाएगा, फिर आप पूरे दिन मोटिवेटेड रहोगे। देन आपको क्या करना है, वीकनेस और स्ट्रेंथ के लिए कैसे काम करना है। मान लो आप लैंग्वेज टेस्ट भी दे रहे हो, जीटी भी दे रहे हो, डोमेन भी दे रहे हो। अब डोमेन आपके स्ट्रॉन्ग है तो जो स्ट्रॉन्ग है उसमें आप डेली टू आवर्स के आसपास लगा लो, ठीक है, अपना डेली एक एक टॉपिक रिवाइज करते रहो। अगेन ये जो टू आवर्स है वो फिक्स नहीं है, मैंने आपको पहले भी समझाया, टॉपिक वाइज स्टडी करनी है। आपने सोचा आज मैं Accountancy का टॉपिक करने वाला हूं, उसको पूरा रिवाइज कर लो, टू की जगह चाहे टू पॉइंट फाइव आवर्स लग जाए। वीकनेस में आपको ज्यादा टाइम देना है। जो सब्जेक्ट आपके वीक है, आपको लगता है सर मेरा GK तो बहुत वीक है, मैंने Current affairs पढ़ाई नहीं, मेरा लैंग्वेज बहुत वीक है, तो उसमें आपको ज्यादा टाइम लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट टू वीक्स में आपको क्या करना है, जितने भी टॉपिक्स हैं जो आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज वाले हैं उनको तो कंप्लीट कर दो, और जो वीकर एरियाज है उनको इंप्रूव करते रहो, ताकि भाई वो आपके लिए एक रोड ब्लॉक ना बने। तो हमने क्या चीज प्लान करी, हमें लास्ट डेट तक वेट नहीं करना है, उसके साथ साथ जो सब्जेक्ट हमारे अनकंफर्टेबल है उसमें हमें मेहनत करनी ही करनी है, क्योंकि देखो एक बार की बात है, एक बार एग्जाम क्रैक हो गया, ड्रीम कॉलेज में पहुंच गए, यू आर सॉर्टेड। देन आपको अपने हर एक सेक्शन में कहां स्टैंड करते हो, इसके लिए मॉक लगाने बहुत जरूरी है। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, मॉक टेस्ट से डर जाते हैं, सर मैं टेस्ट नहीं दे पाऊंगा, कम नंबर आ गए तो डीमोटिवेट हो जाऊंगा। मैं समझता हूं इस बात को, लेकिन आप एक चीज समझो, मॉक जो है ना वो आपका ट्रू पोटेंशियल नहीं दिखाता है। मॉक तो आपकी जर्नी में आपके साथ है, मॉक से तो आप सीख रहे हो मेरे से क्या गलतियां हो रही है, मुझे क्या चीज बेटर करनी है, क्या मैं इंप्रूव कर सकता हूं, और अगर उस चीज को आप इंप्रूव कर ले जाओगे तो ऑटोमेटिकली आपका एक्चुअल एग्जाम वाले दिन जो परफॉर्मेंस है वो बेस्ट निकल के आएगा। तो मॉक्स लगाने हैं, सैंपल पेपर लगाने हैं, उससे आपको पता चलेगा मेरी टाइम मैनेजमेंट स्ट्रेटजी क्या है, मैं समझता हूं कभी-कभी कम नंबर आ जाए तो डीमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन उससे आपको डरना नहीं है, क्योंकि जब आप उसको फेस करना सीखोगे ना तभी तो एक्चुअल एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। तो अब मैंने आपको पूरी की पूरी स्टडी टेक्निक बता दी है। सबसे पहले एक आपको रिवीजन का भी ध्यान रखना है, क्या चीज करना है, क्योंकि आप नए नए टॉपिक पढ़ते जाओगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि पुराने टॉपिक भूल जाओ। तो जो आपने डे वन से लेकर डे सेवन तक किया, डे सिक्स तक किया, वो आपको सेवेंथ डे रिवाइज करना है। देन आपने सेवन से थर्टीन डे तक जितने पढ़ा वो आपको फोर्टीन डे सिर्फ रिवाइज करना है। फिर फोर्टीन से ट्वेंटी डे तक जो आपने पढ़ा वो आपको ट्वेंटी डे को सिर्फ रिवाइज करना है। सिमिलरली ट्वेंटी फिफ्थ डे को एंड ट्वेंटी नाइन्थ डे को। हमारा एग्जाम अगर थर्टी डेज बात है तो हमने रिवीजन कर लिया। तो रिवीजन में फायदा ये होता है, जो टॉपिक हमने पढ़े ना, बस पूरे दिन लगा के एक बार चेक कर लो कि मेरे क्या क्या चीजें हैं। इस तरह से जब आप अपना रिवीजन करोगे ना तो बेटर तरीके से चीजों को रिकॉल कर पाओगे, आप भूलोगे नहीं। नहीं तो क्या होगा, आपने जो डे वन पे पढ़ा डे ट्वेंटी टू तक भूल जाओगे। तो हर सात दिन में रिवीजन करो, पिछले सात दिन में उस पूरे दिन में बस देखो मैंने क्या क्या नोट्स बनाए हैं, अच्छा मैंने ये तीन टॉपिक्स पढ़े थे, इसके इंपॉर्टेंट फॉर्मूले क्या, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, क्या क्या इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी वर्ड्स पढ़े थे। उससे आपका रिपीटेशन जो रिवीजन है वो बहुत बेटर तरीके से हो जाएगा, ठीक है। और ये चीज आपको हेल्प करेगी अपनी सारी की सारी चीजें रिकॉल करने में, आप भूलोगे नहीं। जो आपने नोट्स बनाए हुए हैं, जो आपने फ्लैश कार्ड है वोकैबुलरी के लिए छोटे छोटे नोट्स बना लो, वो आपको हेल्प आउट करेंगे। अपने आप को टेस्ट करते रहो, टॉपिक वाइज टेस्ट जरूर लगाओ। मान लो आज आपने वोकैबुलरी करा, उसके तीन दिन बाद उसका टेस्ट दे दो। आज आपने परसेंटेजेस पढ़ा, तीन दिन बाद उसका टेस्ट दे दो। तो उससे फायदा क्या होगा, उससे फायदा ये होगा आपका कांस्टेंट रिवीजन भी चलता रहेगा और आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मैं तो हमेशा यही चीज करता हूं कि मान लो आज मैंने परसेंटेज किया, तीन दिन बाद उसका टॉपिक टेस्ट दे दिया एंड फिर सात दिन बाद एक बार रिवाइज कर लिया। सिमिलरली मान लो आज मैंने वोकैबुलरी करा, तीन दिन बाद उसका टॉपिक टेस्ट दे दिया, तो अगेन एक बार रिवीजन हो गया एंड सात दिन बाद एक बार गो थ्रू कर लिया। तो उस चीज को आप फॉलो कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, combine active recall with spaced repetition. तो कंबाइन एक्टिव रिकॉल हो गया आपका टेस्टिंग के लिए, स्पेस्ड रिपीटेशन हो गया हर आपका सात दिन में, ठीक है। तो अब आपको जो एक्स्ट्रा टाइम है वो एक वीकर सेक्शन में देना है एंड इसके बाद you will be in a good space जहां पे इन एग्जाम्स को क्रैक कर पाओगे। अगर आगे आपसे बात करूं तो भाई प्रीवियस ईयर पेपर जरूर कर लेना, ठीक है। CUET का एग्जाम दे रहे हो या फिर आप सिम्बायोसिस का पेपर दे रहे हो, क्राइस्ट दे रहे हो, आईपीमैट दे रहे हो, जरूर कर लेना, आपको आइडिया लग जाएगा कि गिवन टाइम फ्रेम में क्वेश्चन को कैसे करते हैं। देन आप मॉक्स लगाओ, आपको हर एक एग्जाम के एटलीस्ट फाइव मॉक लगाने चाहिए। अगर आप CUET का पेपर दे रहे हो, लैंग्वेज के पांच फुल लेंथ मॉक लगाओ, General Test के पांच फुल लेंथ मॉक लगाओ, डोमेन में हर सब्जेक्ट के पांच फुल लेंथ मॉक्स लगाओ, ताकि डिफरेंट टाइप के question, different difficulty level, different situation से आप डील कर पाओ, ठीक है। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मॉक जितना आप लगा रहे हो ना, मॉक के साथ इंपॉर्टेंट है मॉक का एनालिसिस। मॉक का एनालिसिस का क्या मतलब हुआ, जब आपने पेपर सबमिट कर दिया उसके बाद आपको ये देखना है मेरे से क्या एरर हुए थे, क्या मेरे से मिस्टेक्स हो गई थी, वो मैंने गलतियां क्यों करी, क्या वो मेरा कॉन्सेप्ट गैप था। कॉन्सेप्ट गैप था तो एक बार भाई आप उसको रिवाइज करोगे कि क्या मेरे कॉन्सेप्ट में गलती हुई। एंड अगर आपको ये दिखता है मेरे से कोई सिली मिस्टेक हो गई तो उसका कोई नोट्स बना लो, यार ये वाली मिस्टेक मुझे नहीं करनी है, मुझे आता तो है लेकिन ये मेरे से एक रिपीटेटिव मिस्टेक हो रही है, तो एग्जाम में उसका ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहां पे हमने क्या प्रॉपरली समझी सारी चीजों को कि भाई आपको।
एक तो शॉर्ट प्रैक्टिस सेशन करने हैं, फुल लेंथ मॉक्स आपको लगाने हैं, फुल लेंथ मॉक्स मिनिमम 5 लगाने हैं एंड आप चाहो तो 10 भी कर सकते हो। अगर आपको 10 अवेलेबल है 10 कर लो, 5 तो बेयर मिनिमम हर एक बच्चे को करने हैं, जो मैंने आपको यहाँ पे ऊपर ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। अब अगर हम देखें सारी की सारी चीजों को आपको समझाऊं क्या चीज है। सबसे पहला be regular, well disciplined, 30 days मेहनत करनी है, प्रीवियस ईयर के पेपर करने हैं, जो आपका वीकनेस एरिया उस पर स्पेशल फोकस रखना है, कॉन्सेप्चुअल अपने आपको बिल्ड करना है, हर एक कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए। तो जो भी आप बुक स्टडी मटेरियल रिसोर्सेज यूज कर रहे हो उसको शिद्दत से फॉलो करो, अपने डाउट्स को टाइम टू टाइम क्लियर करते रहो, हर 3 दिन बाद अपने आप को टेस्ट करो, हर 7 दिन बाद अपने आप को रिवाइज करो। एंड मॉक्स जहां पर मैंने बात करी 5 टू 10 मॉक्स आप यहाँ पे लिखो। तो ये हमारी पूरी की पूरी CUET की स्ट्रेटजी है। आई होप आपको ये हेल्पफुल रहेगी। एंड अगर आप इस जर्नी में चाहते हो कि आपको एक ऑर्गेनाइज कोचिंग मिल जाए जो आपको एक बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करा पाए, तो हमारा भाई क्लास Desk पे डेडिकेटेड CUET का बैच भी स्टार्ट हो चुका है, जहां पे बच्चे बहुत मेहनत के साथ तैयारी कर रहे हैं। लास्ट ईयर CUET में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आए थे, आप यहाँ पे देख सकते हो 100% आया शिव का अकाउंट्स एंड इको में, अनन्या का इंग्लिश एंड इको में 100 आया, सैयद का इंग्लिश एंड इको में 100 आया, सूर्यांश का फिजिकल एजुकेशन में 100 आया। उसके बाद अगर आप देखोगे अथर्व का इको में 100 है, शुभम राज का 100 था, सूरज कंबोज का अकाउंट्स एंड Business Studies में 99 था, गौतम का 99 प्लस परसेंटाइल था इको एंड मैथ्स में, देन अदम्या का General Test में 99.4 था। तो ऐसे रिजल्ट बच्चों के आए हैं। तो अगर आप भी मेहनत करने के लिए तैयार हो, आपने कहा सर मैं एक ड्रीम कॉलेज में जाना चाहता हूं, 30 डेज सब कुछ लगा दूंगा, तो भाई आप डेफिनेटली क्रैक कर सकते हो, क्योंकि अगर ये बच्चे क्रैक कर सकते हैं तो आप भी डेफिनेटली क्रैक कर सकते हो। डिफरेंस यही है, द टॉपर नेवर गिव्स अप, वो कभी गिव अप नहीं करता है। वो 30 डेज मेहनत करेगा, दिन और रात हर दिन पढ़ाई करेगा एंड ऑटोमेटिकली उसको अपना dream college, dream percentile, dream score achieve हो जाएगा। तो अगर मैं आपको ज्वाइन करना है तो हमारी वेबसाइट है क्लास Desk डॉट इन, वहां पे आप देख सकते हो सारे के सारे कोर्सेज हमारे लाइव हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज हैं। अगर आपको CUET का सिर्फ लैंग्वेज टेस्ट चाहिए वो भी ले सकते हो, General Test चाहिए वो भी ले सकते हो, कॉम्बो चाहिए मतलब डोमेन भी चाहिए, लैंग्वेज भी चाहिए और जनरल भी चाहिए तो वो भी ले सकते हो, सिर्फ CUET के टेस्ट चाहिए तो वो भी अवेलेबल है। कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो हमारा हेल्पलाइन नंबर है double eight double zero three two nine three eight zero, इस पे आप कॉल मैसेज कर सकते हो। एंड अगर आपको डेमो क्लास देखनी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सारी की सारी डेमो क्लास दे दी है, लैंग्वेज की भी, जनरल की भी, डोमेन की भी। आराम से लेक्चर को देखो, समझो। अगर आपको लगता है मेरे को चीजें समझ में आ रही हैं तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। प्री रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स है तो आप अपनी पेस पे पढ़ाई कर पाओगे, जिससे आपका टाइम बहुत सेव होगा एंड आपके जल्दी जल्दी सारी की सारी चीजें कवर अप होती चली जाएंगी। तो आई होप ये वीडियो आप सबको बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी। Thank you so much and take care, all the best.